हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे nursery class ki worksheet number 67, जो कि 1 नवंबर 2021 की वर्कशीट है। और बच्चों यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। चलिए इस वर्कशीट को फिर हम शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और इस वर्कशीट में हम समझेंगे Vegetables के बारे में। पहला प्रश्न है, आइए आज हम सब्जियों के बारे में जानें। सब्जियां मतलब Vegetables, ठीक है। पहली सब्जी हमें दिखा रखा है स्पिनच यानी कि पालक। सेकंड है कलीफ्लावर यानी कि गोभी। तीसरा है ब्रिंजल यानी कि बैंगन। अगला है कैरेट यानी कि गाजर। अगला है लेडी फिंगर यानी कि भिंडी। नेक्स्ट है टमेटो यानी कि टमाटर। और ये चित्र किस चीज़ का है? पीस यानी कि मटर का। अगला है पटेटो यानी कि आलू। और उसके बाद है क्यूकम्बर यानी कि खीरा। ठीक है बच्चों, तो इनके नामों को hindi में भी और इंग्लिश में भी आप बार-बार बोलने की कोशिश करेंगे जिससे ये नाम आपको याद हो जाएं। दूसरा प्रश्न है, आइए मिलकर यह गीत गाएं। तो यहाँ पे हमें एक प्यारा सा गीत दे रखा है और चलिए मेरे साथ-साथ आप भी इस गीत को गाएंगे। ठीक है बच्चों। आलू बोला मुझको खा लो, मैं तुमको मोटा कर दूंगा। आलू बोला मुझको खा लो, मैं तुमको मोटा कर दूंगा। पालक बोली मुझको खा लो, मैं तुमको ताकत दे दूंगी। साथ में मूली गाजर बोली, अगर हमें भी खाओगे तो खूब बड़े हो जाओगे। तो है ना ये गीत काफ़ी मज़ेदार। तो इस गीत को आप चाहें तो बार-बार दोहरा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। तीसरे प्रश्न में कह रखा है कि अब नीचे दिए गए चित्रों में से सब्जियों के चित्र पर क्रेयॉन्स की सहायता से गोला लगाइए। तो नीचे हमें पहचानना है कि कौन-कौन से चित्र हैं जो सब्जियों के चित्र हैं और उन पर हमें गोला लगाना है। ठीक है बच्चों, देखो पहला है हमें फल दे रखा है, दूसरा है आलू जो कि एक सब्जी है, उसके बाद फिर से फल दे रखा है। यहाँ पे टमाटर ये भी सब्जी है, बैंगन भी सब्जी है, इसके अलावा मटर सब्जी है और गाजर सब्जी है। इसके अलावा बाकी जितने भी दे रखे हैं वो सब फल हैं। ठीक है बच्चों, अब हम देखते हैं चौथा प्रश्न कि चलिए नीचे दिए गए टमाटर के चित्र में अपनी उंगली की छाप से रंग भरिए। तो आप क्या करेंगे, लाल रंग अपनी उंगलियों में लगा लेंगे और फिर उसको इस तरीके से यहाँ पे टमाटर पे उंगलियों को छापते हुए पूरे टमाटर को आप लाल रंग से भर देंगे। ठीक है बच्चों, चलो आगे देखते हैं। आगे हमें ये कह रखा है कि बच्चों सब्जियों के नाम जानने के लिए बच्चे को प्रेरित किया जा सकता है। तो आप अपने पेरेंट्स से अलग-अलग सब्जियों के नाम पूछेंगे और उन्हें कई बार बोलकर उस नाम को याद करने की कोशिश करेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी वर्कशीट जो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार थी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू बच्चों।